दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि NCERT की स्थापना कब हुई थी और किस वजह से हुई थी, इसका मुख्य उद्देश्य क्या था। ठीक है, तो मेरा नाम है सागर और आप देख रहे हैं NCERT पाठशाला। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, NCERT की स्थापना 1 सितंबर 1961 ईस्वी को हुई थी। इसका मुख्य उद्देश्य था राष्ट्रीय स्तर पर शिक्षा का प्रचार प्रसार करना, ऐसे लोगों तक शिक्षा पहुंचाना जो उन तक नहीं पहुंच पाती हैं, गांव-गांव तक शिक्षा का प्रचार प्रसार करना है। NCERT का पूरा नाम National Council of Education Research and Training है। अगर इसका हम हिंदी अनुवाद करें तो होगा राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद है। दोस्तों, NCERT की स्थापना इसी उद्देश्य के साथ की गई थी कि हमारा भारत में कोई अशिक्षित न रहे, जिसके लिए 1 से 12वीं तक की NCERT books दी जाती हैं और 8वीं क्लास तक मुफ्त शिक्षा दी जाती है 6 से 14 वर्ष के बच्चों को। दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मिलेंगे फिर एक ऐसे ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।